नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी यूट्यूब चैनल पीएफपी में। आज हम एचडीएफसी लाइफ के बारे में चर्चा करने वाले हैं। स्टॉक में साढ़े चार परसेंट की शानदार तेजी नजर आती है, तो क्या स्टॉक में बॉटम बन चुका है, क्या हमें निवेश करना चाहिए, इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले कंपनी के फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात कर लेते हैं। फाइनेंशियल ट्रेंड आप देख पाएंगे, रेवेन्यू तो रेवेन्यू में तो आपको बहुत अच्छी ग्रोथ नजर आती है, लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी में पिछले चार साल से कोई ग्रोथ देखने को नहीं मिली है। रेवेन्यू डबल से ज़्यादा हो चुका है, प्रॉफिट वहीं का वहीं है, मतलब मार्जिन आधे हो चुके हैं। ऑलरेडी इंश्योरेंस का बिजनेस वेफर थिन मार्जिन पे काम करता है, पाँच परसेंट से ज़्यादा का मार्जिन होता ही नहीं है, तीन चार परसेंट का रहता है, वो भी आधा हो चुका है, डेढ़ दो परसेंट के मार्जिन पे काम कर रहे हैं। तो क्लियरली ये अच्छी बात नहीं है। यहाँ पर फाइनेंशियल ट्रेंड में आपको मार्जिन का प्रॉब्लम नजर आता है। शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करें, टोटल प्रमोटर होल्डिंग 50.32% है, जिसमें से कुछ भी प्लेज नहीं है। म्यूचुअल फंड पाँच परसेंट, अदर डी आई आई दो परसेंट, एफ I I अट्ठाईस परसेंट, उनतीस percent, retail and other category में चौदह परसेंट की हिस्सेदारी है। शेयर होल्डिंग पैटर्न ओवरऑल अच्छा है, प्रमोटर की होल्डिंग पचास परसेंट से ज़्यादा है और इंस्टीट्यूशंस का इंटरेस्ट भी काफ़ी अच्छा है। रिसेंट ट्रेंड के बारे में बात करें, प्रमोटर की होल्डिंग गिर रही है, म्यूचुअल फंड की होल्डिंग गिर रही है, एफ I S की होल्डिंग गिर रही थी लेकिन अभी फिलहाल हमें बढ़ती हुई नजर आती है। तो ओवरऑल आपको यहाँ पर मिक्स्ड सिग्नल्स ही नजर आते हैं। वैल्यूएशन के बारे में बात करें, 85 का पी रेशियो है जो कि हिस्टोरिकली लोअर साइड पे और सेक्टर के मुकाबले भी थोड़ा सा सस्ता चल रहा है, बाकी सेक्टर के साथ ही कहेंगे। 7.87 का प्राइस टू बुक रेशियो है, हिस्टोरिकली लोअर साइड पे। वैल्यूएशन मेरे हिसाब से सस्ता नहीं है, पूरे इंडस्ट्री का सस्ता नहीं है, प्रीमियम वैल्यूएशन पर ही ट्रेड कर रहा है। स्टॉक के चार्ट पर आप देख सकते हैं 700 के लेवल से गिरावट देखने को मिली है, 500 के लेवल पे सपोर्ट लिया, 500 550 का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन चुका है और यहाँ पर एक 600 के आसपास हमें रेजिस्टेंस नजर आता है। काफ़ी समय से इसी जोन में स्टॉक ट्रेड कर रहा है। फिलहाल यहाँ पर 200 डेज के मूविंग एवरेज के ऊपर के एक स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग दिखाई पड़ती है। बाइंग में आपको वॉल्यूम का भी सपोर्ट देखने को मिला है। डेली आर एस I sixty का लेवल है, मोमेंटम भी अच्छा है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट लेवल्स के बारे में बात करें, सबसे पहले सपोर्ट और रेजिस्टेंस निकालने की कोशिश करते हैं। साढ़े पाँच सौ का हमारा सपोर्ट निकल कर आता है और रेजिस्टेंस हमें अप्रॉक्सीमेटली 600 के आसपास ही नजर आता है, जहां से स्टॉक में रिवर्सल देखने को मिला था। वीकली चार्ट पे चलते हैं, रेजिस्टेंस सेम है, सपोर्ट भी सेम है, क्योंकि यहां पर ब्रेकआउट अच्छे खासे कंसोलिडेशन के बाद हुआ है। मंथली चार्ट पे चलते हैं तो सपोर्ट नीचे शिफ्ट हो जाएगा, 500 का लेवल हो जाएगा। तो फिलहाल यहां पर करना क्या है, देखिए हमने डिस्कस किया था लास्ट टाइम जब एच डी एफ सी लाइफ पे डिस्कशन किया था, स्टॉक में ये लेवल इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, तो अगर यहाँ पर हम अटेम्प्ट करना चाहते हैं स्विंग ट्रेड इसके ऊपर कर सकते हैं, ये लेवल्स अचीव होते हुए नजर आ सकते हैं। और पोजिशनल ट्रेड में भी हमने डिस्कस किया था कि स्टॉक में वीकनेस है, नो डाउट, मेरा जो बायसनेस रहेगा गिरावट के साइड पे रहेगा। हमने लास्ट वीडियो में ऐसा डिस्कस किया था। रीजन मैंने बताया था कि भाई स्टॉक में जिस हिसाब से गिरावट हो रही है, मार्केट रिकवर हो गया लेकिन स्टॉक वहीं का वहीं है, लोअर साइड पे बार बार आ जाता है, तो यहाँ से नीचे जा सकता है।
थोड़ी बहुत और गिरावट देखने को मिल सकती है। लेकिन यहाँ पर हुआ क्या, स्टॉक में इस प्रकार से रिकवरी देखने को मिली। तब उसके बाद डिस्कस हमने किया कि साढ़े पाँच सौ के ऊपर अगर जाता है तो रेंज आपको ये रेंज से वापस ये रेंज ये रेंज में शिफ्ट होता हुआ नजर आ सकता है। पोजिशनल ट्रेड के लिए थोड़ी क्वांटिटी हम प्लान कर सकते हैं, 525 का स्टॉप लॉस ले सकते हैं, मतलब पच्चीस रुपये का कुछ रिस्क था यहाँ पर, ऑलरेडी उतना तो रिकवर हो चुका है और स्टॉक अगर इतना छः सौ तक जाता है तो वन इस टू टू मिल जाएगा। तो अभी फिलहाल प्लान क्या करना चाहिए, देखिए अगर आपने तभी स्विंग ट्रेड के लिए लिया है तो, तो आपको ऑफकोर्स यहाँ पर आपको टाइमली आपको प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए। लेकिन अगर आपने यहाँ पर पोजिशनल ट्रेड के लिए लिया है तो मेरे हिसाब से आप वेट करने के बारे में सोच सकते हैं। जब भी स्टॉक किसी भी रेंज में ट्रेड करता है तो वहाँ पर दो पॉसिबिलिटी होती है, या तो ऊपर के साइड पे रेंज टूटेगी या फिर लोअर साइड पे। वहाँ पर हमें क्या करना है, हमें एक लाइन बनाकर रखनी है, मिडल लाइन। जब तक स्टॉक मिडल लाइन के नीचे हमारा चांसेस रहेगा नीचे जा सकता है, मिडल लाइन के ऊपर आता है चांसेस रहेगा स्टॉक ऊपर जा सकता है। तो यहाँ पर अभी ये मिडल लाइन के ऊपर आ चुका है और एक स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ आया है, नीचे कंसोलिडेशन करके आया है। और यहाँ पर एक जो ट्रेंड लाइन हमें नजर आती है, ये ट्रेंड लाइन भी आप देख सकते हैं और ट्रेंड लाइन बार बार हमें ये टेस्ट होती हुई नजर आई है। रेंज भी काफ़ी बार ये टेस्ट हो चुका है, 600 का लेवल तीन बार ऑलरेडी टेस्ट हो चुका है। यहाँ से आपको तीन बार ऑलरेडी गिरावट देखने को मिली है। तो अभी अगर आपने वहाँ पर क्वांटिटी खरीदी है 600 पे आप बुक करने की बजाय होल्ड कर सकते हैं। और अगर यहाँ पर 600 के ऊपर का आपको ब्रेकआउट देखने को मिल जाता है तो आप यहाँ पर क्वांटिटी बढ़ाने के बारे में सोच सकते हैं। अगर ऐसा नहीं होता है, वापस ये स्टॉक साढ़े पाँच सौ के नीचे आ जाता है तो आप यहाँ पर एग्जिट कर सकते हैं। कॉस्ट टू कॉस्ट अभी आप हैं, अभी आपको यहाँ पर लॉस नहीं करना है, जो प्रॉफिट आपको अभी तक चल रहा है उसका आपको रिस्क लेने का है। तो अगर आप ये रिस्क लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, क्योंकि प्रोबेबिलिटी थोड़ी बहुत फेवर में नजर आती है। न्यू पोजीशन के बारे में बात करें तो न्यू पोजीशन हमें सिक्स के ऊपर पोजिशनल ट्रेड के लिए बनानी चाहिए। यहाँ पर मैं ये प्रेफर नहीं करूँगा कि साढ़े पाँच सौ पे खरीदारी करके अगर रीटेस्ट होता है तो साढ़े पाँच सौ पे खरीदारी करें। उसका रीज़न ये है क्योंकि ओवरऑल ये एक रेंज में ट्रेड कर रहा है ना, तो यहाँ पर अभी अवॉइड करना चाहिए। ये 600 के ऊपर डायरेक्टली निकल जाता है तो 600 के रीटेस्ट पे हम खरीदारी करना प्रेफर करेंगे, तो ये एक अच्छा पर, पर, तो ये अच्छा एक ट्रेड बनेगा। लेकिन इतने ब्रेकआउट पे फिर यहाँ पर रीटेस्ट पे पोजिशनल ट्रेड के लिए नहीं खरीदेंगे, स्विंग ट्रेड के लिए करना चाहते हैं अटेम्प्ट कर सकते हैं, लेकिन पोजिशनल ट्रेड के लिए नहीं। लॉन्ग टर्म के लिए अगर हम बात करें तो भी यही प्रेफर करूंगा, 600 के ऊपर ही लॉन्ग टर्म के लिए हम खरीदारी करना यहाँ पर प्रेफर करने वाले हैं। 600 के ऊपर खरीदारी करते हैं तो स्टॉप लॉस क्या रहना चाहिए, पच्चीस रुपये से ज़्यादा का स्टॉप लॉस मेरे हिसाब से तो नहीं लगना चाहिए। यहाँ पर भी पच्चीस रुपये का लगा था, यहाँ पर भी इतना कॉन्सोलिडेशन होता है तो बीस पच्चीस रुपये का ही स्टॉप लॉस लगेगा। इस हिसाब से क्वान्टिटी एडिशन का हमारा प्लान रहेगा और न्यू क्वांटिटी भी अगर आप बिल्डअप करना चाहते हैं ये लेवल्स पे कर सकते हैं। आई होप आपकी वीडियो पसंद आता है, कुछ सीखने को मिलता है। Thank you, stay happy, happy investing.